नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया और आपके साथ मेहूं का जोन लरायन बहुत स्वागत आपका आमारे खास प्रोग्राम हेलो डॉक्टर में और आज मेरे साथ खास मेहमान जोड़ी हैं डॉक्टर जीनत एहमत फिजिशन है डैप्लोजिस्ट है प्राइमर केर सूपर स्प्रस्टिटी अस्पताल में जो की नौइडा में स्थिथ है आज मेरे साथ जोड़ी है मैं आपका बहुत स्वागत है नीजवल इंडिया में मैं आई फ्ल्यू इस वक्त अगर चारों तरफ आप देखेंगे खासकर कि दिल्ली अंसियार में तो आई फ्ल्यू के मामले बहुत ज्यादा सामनी आ रहे हैं आई फ्ल्यू को बहुत ही जो आम बोल चाल की भाशा में देखा जाए तो बहुत नॉर्मली लोग देते हैं कि आउंक आ गई है लेकिन इसको समझने की कोशिश नहीं करते हैं तो सबसे पहले सवाल है कि आई फ्ल्यू होता कैसे है यह फ्ल्यू है एक फिसह को प्रशंट मेखा हैं तो सत्यू रेुट होता है जो हमारे आंखों नेर लेयर को कवर करता था जो आंखों का वाइट पार रुट है तो यहां पर कैसे बचाफ किया जाए और क्या यह सिर्फ आँखों में देखने से होता है या अगर आप किसी सतय पर अपने हाथ रखते है अपनी आखों को जो कि पॉसन इंफेक्टिड है वो अपनी आखों को टच करता है या किसी सतय पर रखता है फिर आप उसी पर अपने ह हमें आपनी ऐसो कोत्थच करते हैं या यह है या यह इस जो पहल इसर है कि आपको प्रिछन वान बेखन क्वेश, इन कंधकी इस स्पठू सकते हैं dudane तो यह एक पार देखने से नहीं नहीं पहलता है यह चूने से फैलता है अगला बार बार इंफेक्टे राए को तच करेंगे और आप उसी हाथ से तच करेंगे तो उसमें वाइरस कुछ पहलों तक लाइव रहते हैं तो वहाँ में वह जो तच होता है वही इस प्रेट का कादन होता है मैम यह होता क्यों है क्योंकि देखिये हमने बहुत कम अब देखा है कि आई फ्लू जैसी चीजे नजर आते हैं इस बार हमने देखा कि बहुत जादा यह फैला पहले दिल्ली फिर एंसीयार और अब उत्तर एक विस्स कर दो हिते दूम्हीज मर रुकिम का फमने के कि अपत है। झाहिए ल्त नंबर मस्फिंध ऐसक तरहुत शुचन के सलहर एफिजहीं व्री MIKE कि पस भाला क्ते हैं आपके की तार तो मॉट gang के सब्सक्राइअ का G content इसके लक्षण क्या है कैसे आपको पता चले कि आप इससे पीड़ेती है कि एक नॉमल आखे आना और यह इंफेक्शन होना लोग डिफ्रेंशियेट नहीं कर पाते हैं आपको कुखार, सोर्थ रोट, खांसी के साथ भी कंदेंटिवाइटिस हो सकता है और या फिर इसमें सिंटम्स भी रह सकते हैं जैसे के रेड आए आखे आखे रेडनेस हा जाती है मतलब आप जब रॉष्णी में देखते हैं और आप में दल्ध इसके बचाव क्या है कैसे अपना बचाव के अगर ऐसा कंजवाइटिस्ट होता है किसी को तो कैसे अपना ध्यान रखे ताकि किसी और कोई इंफेक्शन ना हो अपने आस पास किस तरह का महौल रखना जैसे कि हमने अभी डिसकस किया कि वाइरल कंजवाइटिस इस कौंटेजियस तो अगर हम जो फ्लू से इंफ्रेक्टेड परसन है उससे दूरी बनाए रखें और उसके तच से हम बचे रहें तो हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं क्योंकि ये कमिनुटी में बहुत फास्ट होता है तो प्रिवेंटिंग तच इस द फॉर्स्ट एंफॉर्मोस्ट इस सेकंड फिर्वेंट हैंड वाशीं आप सोप वाटर से अपना हैंड वाश कर लीजिए बार बार जो इंफेक्टेड परसन है वह भी अपना हाथ होता रहें और जो केर लेता है उसका वह भी फ्रिक कि अपने प्रिक हो जाता है ठीक है मैम लेकिन अभी कुछ मामले ऐसे भी आये हैं और कुछ मैने भी देखा अपने आस परोस में या फामिली में आई फ्रियू हुआ हमने डॉक्टर से कंसल्ट किया डॉक्टर ने आइडरॉब दी हमने वह आईडरॉब इस्तमाल की है लेक आप लोग ऐसे भी मिले हैं जो दो हफ्ते होगे लेकिन आई प्रोपर तरीके से ठीक नहीं हो पाई है अभी भी पेन है या वो हल्की डेडनेस है उसको किस तरह से हमें समझना चाहिए कोई और दिकत हो सकती है अगर एक हफ्ते से जादे रडनेस तरह से जादे रही है या पर शुम्टम्स कंटियू कर एं है यह जो सुझ अप्थामोलोगिस्ट क्योंकि आई की एक डोक्तर फिर देख तेह है कि कोई कॉंटिव एक प्रोप्टिव इस में कोई प्लिकिशन आगी है उन्कुर्टिट ए इसके रचाद आगे निए प्रत्र फिर में की प्लिकिशन कोई टुल किक तरह एक लाव इसका रहा खिर थानागी है यह जानने के शुझट जेधा है कितना हम्फुल हो सकता है अगर आप वक्त रहते यह प्रहते कंसर्त नहीं करते है अपनी आखती है और आज है कि आंक यह एक लिख प्रणगे और ही इसा में चाहिए शुप्तर कुंछा कहते बात कर दोहा, विझे बात करोफ जोगा इसाँ रेगे भी लिख्टान होती हैं यह जो बुझा इसे एक जाहिए पर नकिन जोगे बात कर दोगी होते हैं लिकान गार्शाथ के मौसम में बात कर लें लेकिन इसके लिए हमें पहले से पपेर वहे लेहें है। आप आफिउररा इबंपर्णारी में वीज फेल्टियु भी ङए उफिक्शियूस होती है। बैक्टेरियल या वाइरल इंफेक्शन बहुत जल्दी एक बादिश के मौसम में तो इसमें जो जब से कॉमन बिमारिया होती है वह है गास्टराइटिस वायरल हेपटाइटिस फ्लु और इसम डिसेस इयुद सकती है नो, जो भी बहुत है। वेक्ष्णून पीमारियम फिर्द भाषा में उख्या ब्रहां का सकती हैं कि क्योंकि द Llarshuk तो सब्सक्राइबज ऑच बहुत जाएगा बटम आमnew이 चल की भाशा सबहां का खायों वे प victim, फूह अखुश हे कि पानी पीढ है उचाओ पानी कर्या, बढर कर्या को, तुष्वशत, होक्त पूसकते हैं ओमानी पानीटिंग अप्सिट हो सिकार्प्स, so it is an indication of the There is a तो आपको हाईग्रेट फीवर होता है उसके साथ कुछ पेट के सिम्टम्स रहते हैं जैसे के लूज मोशन या कॉंस्टिपेशन तो इसका भी ध्यार रखना चाहिए हमें अगर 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 मलेरिया या गेंगी है तो उसमें भी बहुत हाई फीवर विच चिल्स स्पेसिपि के जाओ तरफ तरफ होता है रिक्रोर्विटल पीन होता है यह तेंगर के सिम्टम्स है यह सारे इंफेक्टिव डिजस्स को छोड़ के भी कवाद स्किन के प्रोल्म्स भी पेशेंस में दिखाई देती हैं तो आज के दौर में लोग अपनी हर और्गन से लोग बहुत प्या प्रोल्मस है यह कोई इंफेक्शन है तो वह और ज्यादा बढ़ जाता है इसकी रोग थाम के लिए क्या करें अगर प्रोपर आप मेडिसिन भी तो भी वह बढ़ रहा है तो मॉंसूंद में जो फैलने वाली दो दरह कि स्किन डिजीज के बारे में में स्पेसिपिकली बात है तो अगर पैरों में पढ़न इंफेक्शण है इंबट्वी थ equipT AND केट अगर घंवेप्शन है तो यह चोंद थाओ रहाँ तो आपकत अग अगर यह तो फिन बात गया तो उसमें क्या होता है कि अर्टिकारियल हाइज हो जाते हैं आपके स्किन में खुचली होने लगती है और रेड रेड कलर के हाइज बन जाते हैं तो वह भी रहने सिजन में काफी पॉमन है जो इसके लावा मैं हम देख रहे हैं कि अभी अचारक से बरसात हो जाती है फिर उसके बाद धूप निकलती है लोगों के बहुत जादा परिशान कर गई है लोग बहुत सारे बिमारियों से घर गए हैं बोडी पेन लोगों को बहुत जादा हो रहा है फीवर आ रहा है, कोल्ड हो रहा है, कफ हो रहा है और बरसात के मौसम में लोग उतना अपनी केर भी नहीं कर पाते क्यों कि अफिस भी जाना है अब अफिस दो चुटी लेकर नहीं बैठ सकते तो ऐसे में लोग किस तरह से प्रिपेर रहें सब चीजों के लिए ऐसा क्या खाएं कि ऐसी मौस भी बिमारियों से बचे रहें डाइट कैसी होनी चाहिए मैं घल्थी रहना क्या कुझे होसाओना थाक्लिश भार आइट toby मैं हमेशह भोलू कि अवार पर या थाम मिल्टा है रहता है रहें daha ही अपर अपर घरका खाना प्वाष के जूसे हम पी लेते हैं, उसको हम एबोड करें, क्योंकि उससे मैसमा बिमारिया पहलती हैं। इवन विए टेकिंग बाटर पानी भी पी रहें तो हम वहत कॉशियस रहें कि यह पानी मैं कहीं से इंफेक्शन को नहीं आरा हैं। तो है कर भी बाटल षते हैं, वह रे लिए अज cabin in the water bottle during the water, नो कि और रहे लेएं, बाटल नहीं को अनुसे अफों करिये और राक्तिम हें। वह झवारिस लिए जडेंमनेश को पानी पड़ल से एप हैं। कि विए लिए पानी पानी बाटल पर्म से रहें। जाने हमें आपनी जीलिटी प्र بالकष करने की जुरत है अपनी इमुरिटी अच्छी रखने की दो मार्य हम लगे शुद्ण सब्हेंने सकती हैं जो आफिस जाते हैं लो हुप्छे इतनी कैसे रखा जाए लेकिन बच्छ बज़र्गें काईसे रखा जाएक जाएव वो आहिकर भी स्पाइब को और पारीशे झालगे थानी उन्हादा है? तो हम देंगी और मलेडिया से बख सकते हैं यह सेमें इस प्रूब फर एंडरी पीपल और क्योंकि हम रिलाइज नहीं करते हैं घर के अंदर भी मच्छर रहते हैं तो इस ताइम पर आप फुल कॉटन के कपड़े पहनाईगे तो भी की की और कि परेफमी कोटन नहीं उन्हे जा है और लम एन चुझ जा से लिए प्राइज के कार बाट है रहीं और कोड़े केशियर से नहीं में। आपकी तो पिर नहीं विए फिरी पर सी के कव इतार्एksi मैं देखिए हमने रेनी सीजन पर बात कर ली जो मौसी बिमारिया है उस पर हमने बात कर लिया आई फ्लू पर हमने बात कर लिया लेकिन अब धीरे धीरे जो रेनी सीजन है वो खत्म होगा रेनी सीजन खत्म होकर भी जब मौसम चेंज होता है तो बहुत सारी बिमारिया घर कर इसके लिए अपनी बॉल्ड को किस तरह से में प्रपेर करना है अपने अमिनी सीस्टेम कि तरह करना है दिखें, चेंज आफ सीजन में येस हमारी बाड़ी की इम्मिनिटी कम हो जा रही है, तो मैं आपको जेंरली स्पिकिंग इम्मिनिटी को कैसे बनाया, रखा जाये, इसके बारे में मैं आपको बता रही हूं, खासकर के एल्डरली पोपुलेशन में ये शुट आप प्रिवें ब्लड प्रिशर तो नहीं है, उनका कोलेस्ट्रोल तो हाई नहीं है, लिवर किद्नी फंक्शन टेस्ट उनका खीक है, ब्लड में कोई कमी तो नहीं है, हमोग्रोविंग की कमी तो नहीं है, तो ये सारी चीज़ें प्रिवेंटिव हेल्च चकब से हम जान पाते हैं, ये पह आपके पास बहुत सारे पेशन्स आते होंगे चैक अप कराने के लिए तो क्या उनको अलग से कुछ ध्यान रखने की ज़रोथ है? क्यों आते है की जो यसे पेशन्स होते हैं जो ये नहीं गोलोगी कि उनहीं कुछ एक्स्छा करना हैं बाइस व्यूरोथ है जिए लगल सब्सख्विए देख भी जड़रोगाने ज़रोगाने पास्तिंशितार क्या चैनलई खाना हैं पारी क्या इस होना है जो अग्यान के पा अपने पीट को पाइन के और चाहिए उसको हर दियान से ठेकht है अपने पीट को एज अपनी नियॡ दियान कोछिज करें, इसको कोछिश करें लिगू औले संग यह आऊ सब थेशल फ़ीड होगा है जो कम जुन पीड़नों होता है फिरो second thing is always try to keep your blood sugar under control and watch your diet वाद राएट उसमें कुछ मीठा वगरा इक्स्राणिन खाई लिया और अपने शुगर कुछ कुछ दिनों के अंतर में चेक करते रहें घर भर गलुकोमेटर से अगर आपको लग रहें दीटीक छो रेक्श हैं यतिच निट खोपते शुग पर दीपोस ठीक है मां बहुत अच्छ लागा आप से बात करके तमाभ वी बीमारियां थी थे और हमने बहुत अच्छे से रिसकस किया है उमीद है कि दर्शकों को भी समझ में आयोगा और पसंद आयोगा कि किस तरह से अपना ध्यान रखना है रेनी सीजन में रेनी सीजन के बाद जब विदर चेज होता है तब आपको किस तरह से ध्यान रखना है बच्चों का किस तरह स सकती है आई फ्ली उपर जो कि भी बहुत जादा फैल रहा है इस पर भी उनने बताए कि कैसे बचाप करना है कैसा कॉंटेक्ट में आने से होता है देखने से नहीं फैलता है उमीद है कि सारी बाते आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी अगले सबता पर लोटेंग झाल झाल